क्या दोस्तों आप भी गूगल की हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हो? क्या आपको नहीं पता कि गूगल क्रोम की हिस्ट्री को हम कैसे डिलीट कर सकते हैं? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप कैसे गूगल क्रोम की सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों अगर आप भी गूगल क्रोम की सर्च हिस्ट्री को डिलीट करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले अपने गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। तो ये रहा गूगल क्रोम, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। गूगल क्रोम के ऊपर क्लिक कर देने के बाद अभी हमारा गूगल क्रोम ओपन हो चुका है। गूगल क्रोम ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर ऊपर 3 डॉट्स दिखाई देंगे, तो आपको इन 3 डॉट्स के ऊपर क्लिक करना है। 3 डॉट्स के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पर हिस्ट्री का एक ऑप्शन मिलेगा, तो आपको हिस्ट्री के ऑप्शन पे क्लिक करना है। हिस्ट्री के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और आपने जो भी सर्च किया होगा वो सारा का सारा डाटा आपको यहाँ पर नीचे शो होगा। तो दोस्तों अभी इस सारे डाटा को डिलीट करने के लिए आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर क्लियर ब्राउजिंग डाटा का ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा। और दोस्तों अगर आपको 7 दिन की या फिर 24 घंटे की सर्च हिस्ट्री डिलीट करनी है तो आपको यहाँ पर ऑल टाइम का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पे क्लिक करना है। इस ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आप यहाँ पर लास्ट 1 आवर्स की भी सर्च हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हैं या फिर 24 आवर्स की भी सर्च हिस्ट्री को आप डिलीट कर सकते हैं या फिर लास्ट 7 डेज की सर्च हिस्ट्री को आप डिलीट कर सकते हैं या फिर आपको अगर पूरा ही डाटा क्लियर करना है तो आपको ऑल टाइम के ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, अभी हम ऑल टाइम का डाटा क्लियर करने वाले हैं तो ऑल टाइम के ऊपर क्लिक कर देंगे। ऑल टाइम के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपको यहाँ पर नीचे 3 ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें ब्राउजिंग हिस्ट्री का एक ऑप्शन है, उसके बाद साइट डाटा का ऑप्शन है और उसके बाद इमेज डाटा का ऑप्शन है। तो आप दोस्तों इन सारे ऑप्शन को टिक कर दीजिए और नीचे क्लियर डाटा का एक ऑप्शन आपको मिलेगा, इस पे क्लिक कीजिए। क्लियर डाटा के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपके सामने अगर फिर से क्लियर का ऑप्शन आता है तो आपको क्लियर कर देना है। क्लियर करने के बाद दोस्तों आपकी सारी की सारी सर्च हिस्ट्री परमानेंट के लिए डिलीट हो जाएगी। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमारी सर्च हिस्ट्री डिलीट हो चुकी है। तो दोस्तों इस तरह से आप गूगल क्रोम की हिस्ट्री को डिलीट कर सकते हो।